हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? Chanakya NITI यूट्यूब चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम अलग करते हैं कुछ, क्योंकि आज की वीडियो के अंदर आपको जैसा स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, साइंस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्न, छोड़ना नहीं, रट लो, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ से आपके नेक्स्ट एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है। तो हम आपके लिए साइंस की आपके अपने यूट्यूब चैनल पर फर्स्ट वीडियो लेके आए हैं। लास्ट तक वीडियो देखिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए दोस्तों, आज का फर्स्ट वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट प्रश्न दिया है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित विकसित होते हैं? तो बीस दांत दो बार क्या हो जाते हैं, विकसित हो जाते हैं मनुष्य के जीवन काल के अंदर, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? देखो ध्यान से प्रश्न, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग है वो किस अंग में संपन्न होता है? तो वो छोटी आंत के अंदर संपन्न होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ आरंभ होती है, कहाँ पर शुरू होती है, कहाँ पर प्रारंभ होती है? मुख के अंदर, ठीक है। मनुष्य में पाचन क्रिया कहाँ प्रारंभ होती है? तो मुख के अंदर प्रारंभ होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम यानी सबसे पहले रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया? ये काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, तो विलियम हार्वे ने किया है, ठीक है ना। सबसे पहले रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया? तो ये हार्वे ने किया था, विलियम हार्वे पूरा नाम है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेस मेकर का संबंध बताइए किससे है? तो हृदय से पेस मेकर का संबंध है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेस मेकर का कार्य बताओ। तो पेस मेकर का कार्य क्या है? दिल की धड़कन आरंभ करना, ठीक है ना, दिल की धड़कन प्रारंभ करना, आरंभ करना, शुरू करना पेस मेकर का मुख्य कार्य है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति प्रेरक किससे संबंधित है, यानी गति प्रेरक किससे रिलेटेड है? ये हृदय से। किससे संबंधित है? ये हृदय से, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन की भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दाब को रक्त दाब यानी ब्लड प्रेशर कहते हैं? तो ब्लड प्रेशर किसे कह, की भित्तियों पर दबाव डालने पर होता है? तो धमनी की भित्तियों पर दबाव डालने पर क्या हो जाता है? रक्त दाब हो जाता है, ठीक है ना। किन की भित्तियों पर रक्त द्वारा डाले गए दाब को क्या बोलते हैं? रक्त दाब यानी ब्लड प्रेशर। तो धमनी की भित्तियों पर दाब पड़ता है तो क्या हो जाता है? रक्त दाब बढ़ जाता है यानी ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोते समय रक्त दाब में क्या बदलाव होता है? तो सीधा सा प्रश्न है, सोते समय रक्त दाब में क्या बदलाव होता है, क्या परिवर्तन होता है? यानी रक्त दाब है जो क्या हो जाएगा? घट जाएगा। क्या हो जाएगा? घट जाएगा, घटता है सोते समय रक्त दाब, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रुधिर का पीएच मान बताइए। तो मानव रुधिर का पीएच मान कितना होता है? मानव रुधिर यानी जो मानव का खून है, मानक मानव का ब्लड है, तो उसका पीएच मान बताओ कितना होता है? सात पॉइंट चार, सात पॉइंट चार मानव रुधिर का क्या है? पीएच मान है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रक्त प्लाज्मा में प्राय पानी की प्रतिशत मात्रा में कितनी भिन्नता होती है? तो कितना अलग पाया जाता है? 80 से 80 प्रतिशत, ठीक है। मानव रक्त प्लाज्मा में प्राय पानी की प्रतिशत मात्रा में कितनी भिन्नता होती है? तो 80 से 80 प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, रक्त में पाई जाने वाली धातु कौन सी है? तो रक्त के अंदर लोहा पाया जाता है, ठीक है ना। कौन सी धातु पाई जाती है? लोहा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है? यानी रक्त कहाँ पर शुद्ध होता है? किडनी के अंदर, ठीक है। हमारी किडनी के अंदर क्या हो जाता है? रक्त शुद्ध हो जाता है, रक्त का शुद्धिकरण होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो अधिकतम जो पोषक तत्व होते हैं वो खून में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? रुधिर में, यानी जो रक्त होता है उसमें कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो छोटी आंत से अवशोषित किए जाते हैं, लिए जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन एंजाइम पाया जाता है लार के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास आवश्यकता होती है? ठीक है ना, पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी खास जरूरत होती है? ठीक है ना, समझ गए प्रश्न। तो एंजाइम की खास जरूरत होती है, खास आवश्यकता होती है पेट में भोजन को अच्छी तरीके से पचाने के लिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार किसके पाचन में सहायक होती है? तो लार किसके पाचन में सहायक होती है? स्टार्च के पाचन में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव के आमाशय में अम्ल एक्स उत्पन्न होता है, जो भोजन के पाचन में क्या करता है? सहायता करता है, मदद करता है। और एक्स है जो वो क्या होता है? कौन सा उत्पन्न होगा? एक्स हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के रूप में एक्स उत्पन्न होगा, ठीक है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? तो किसका संश्लेषण होता है क्रेब्स चक्र में? यानी क्रेब्स चक्र है जो पायरुविक अम्ल का क्या हो जाएगा? संश्लेषण, ठीक है। क्रेब्स चक्र में संश्लेषण होता है पायरुविक अम्ल का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? ठीक है ना, जो मानव शरीर में खून का शुद्धिकरण होता है उसकी प्रक्रिया को क्या कहते हैं? डायलिसिस। क्या बोलते हैं? डायलिसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेप्सिन बदल देता है, तो पेप्सिन प्रोटीन को किसमें बदल देता है? पॉलीपेप्टाइड में। किस के अंदर? पॉलीपेप्टाइड के अंदर बदल देता है प्रोटीन को, ठीक है ना, पेप्सिन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन क्रिया में प्रोटीन किस पदार्थ में बदल जाते हैं? जो पाचन क्रिया, जो पचने की क्रिया, उसमें प्रोटीन किस पदार्थ के अंदर बदल जाते हैं? तो ये अमीनो अम्ल के अंदर बदल जाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह अंग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को क्या करता है? इकट्ठा करता है, जमा करता है, तो वो है यकृत, ठीक है। वह अंग कौन सा है, वह भाग कौन सा है जो मानव शरीर में ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट को करता है, जमा करता है, ठीक है, वो क्या है? यकृत, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन और देख लेते हैं दोस्तों। वीडियो बताइएगा आपको कैसी लग रही है। अगर आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त किसके द्वारा पैदा किया जाता है? तो पित्त किसके द्वारा पैदा किया जाता है? यकृत के द्वारा पित्त क्या है? पैदा किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, पित्त जमा होता है तो पित्त किसके अंदर जमा होता है? पित्ताशय में पित्त जमा होता है, ठीक है। स्वस्थ मनुष्य यानी जो स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप है वो होता है कितना रक्तचाप होगा स्वस्थ मनुष्य का? 120 mm से 80 mm तक क्या हो जाएगा स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप होता है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, दौड़ लगाते समय मनुष्य का रक्तचाप क्या है? बढ़ जाता है और सोते समय मनुष्य का रक्तचाप क्या है? घट जाता है। हमने पीछे किया, सोते समय मनुष्य का रक्तचाप क्या है? घट जाता है और दौड़ते समय बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य जीवन काल में मनुष्य का हृदय लगभग कितनी बार धड़कता है? सामान्य जीवन काल में पूछा दोस्तों ये, ठीक है ना, दो अरब बार धड़कता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में हृदय का कार्य बताओ। तो मानव शरीर में हृदय का कार्य बताइएगा, पंपिंग यानी पंप करना, ठीक है, पंपिंग स्टेशन की तरह कार्य करता है हृदय, ठीक है ना, धड़कता रहता है। तो मानव शरीर में हृदय का कार्य पंप करना होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त में लाल रंग है जो वो किसके कारण होता है? किसके कारण होता है ये? हीमोग्लोबिन के कारण होता है, काफी बार पूछा गया रक्त में लाल रंग किसके कारण होता है, ठीक है ना, किस रीजन से होता है? हीमोग्लोबिन के रीजन से रक्त में लाल रंग होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन में होता क्या है? लोहा होता है, ठीक है ना, हीमोग्लोबिन में क्या होता है? लोहा, और रक्त में भी क्या होता है? लोहा होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य बताओ। तो शरीर के अंदर हीमोग्लोबिन का क्या कार्य है? ऑक्सीजन का परिवहन करना, ठीक है ना, ऑक्सीजन का आदान प्रदान करना शरीर में हीमोग्लोबिन का प्रमुख कार्य है। हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? ये पूछा जाता है, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है? ये आरबीसी का महत्वपूर्ण क्या है? घटक है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? ऑक्सीजन ले जाना, ठीक है, ऑक्सीजन को ले जाना क्या है? हीमोग्लोबिन का महत्वपूर्ण कार्य है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले आ जाता है यानी ले जाया जाता है, ये पूछा है। तो किसकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन ले जाया जाता है? तो लोहित कोशिकाएं की सहायता से, यानी जो लोहित कोशिकाएं होती है उनकी सहायता से रक्त द्वारा ऑक्सीजन क्या ले जाया जाता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कोई बाहरी पदार्थ मानव रुधिर यानी जो मानव का खून होता है उस प्रणाली में प्रविष्ट करता है यानी जाता है तो प्रतिक्रिया कौन प्रारंभ करता है? डब्ल्यूबीसी। कौन प्रारंभ करता है? डब्ल्यूबीसी प्रतिक्रिया प्रारंभ करता है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाएं जो आरबीसी होती है वो कहाँ से उत्पन्न होती है? अस्थि मज्जा से, ठीक है। किसको आरबीसी का क्या बोलते हैं? कब्रिस्तान किसको बोलते हैं? पलिया को, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की लाल रक्त कोशिकाओं पर जीवन काल बताओ। तो मनुष्य की लाल लाल रक्त कोशिकाएं हैं जो, उनका जीवन काल पूछा है, तो कितना है? 120। कितना है मानव की लाल रक्त कोशिकाओं का जीवन काल? 120। ये प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मनुष्य की जो लाल, लाल रक्त कोशिकाएं हैं उनका जीवन काल, ठीक है ना, 120, 120 दिन है ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पचे हुए भोजन में मौजूद जो विषैले पदार्थ होते हैं वो कौन से अंग को चूषण का कार्य करते हैं, यानी कौन से अंग को चूसते हैं वो? यकृत को, ठीक है। पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ हैं, जो जहरीले पदार्थ हैं, वो किस अंग को चूसने का कार्य करते हैं? वो यकृत को चूसने का कार्य करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है? तो कहाँ पर होता है ये? अस्थि मज्जा में, ठीक है ना। कहाँ पर होता है? अस्थि मज्जा के अंदर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रुधिर यानी जो लाल खून होता है उस कणिकाओं का उत्पादन किसके द्वारा होता है? तो लाल रुधिर कणिकाओं का उत्पादन किसके द्वारा होता है? अस्थि मज्जा के द्वारा इनका उत्पादन होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च उनतास पर मानव शरीर में आरबीसी की क्या है संख्या बढ़ेगी? तो जो उंच होता है, उंच उनतास पर मानव शरीर में आरबीसी की संख्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। सफेद रक्त कणिका या, यानी जो डब्ल्यूबीसी है उसका मुख्य कार्य पूछा इसने, रोग प्रतिरोधक अक्षमता को क्या करता है? ये धारण करती है। रोग प्रतिरोधक अक्षमता को धारण करना क्या है? सफेद रक्त कणिका यानी डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं? तो इकतीस, ठीक है। तो मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिकाएं निकलती हैं? इकतीस। तो नेक्स्ट दिया है, प्रतिवर्ती क्रियाओं पर नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? जो प्रतिवर्ती क्रिया उनका नियंत्रण केंद्र पूछा कहाँ पर है? तो कैसुरिक, जो कैसुरुक रज्जु है उसके अंदर, ठीक है। कैसुरुक रज्जु में क्या है? प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र है, ठीक है। तो नेक्स्ट दिया है, स्तनधारी किसमें यूरिया बनाते हैं? तो यकृत के अंदर यानी लीवर के अंदर क्या है? स्तनधारी यूरिया बनाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावित ग्रंथि कौन सी है? कौन सी है ये? आउटू ग्रंथि। कौन सी? आउटू ग्रंथि है, ठीक है ना। मानव शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावित ग्रंथि। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूत्र का पीला रंग किसकी मौजूदगी के कारण होता है? तो किसके कारण मूत्र का पीला रंग होता है? किसके कारण होता है ये? किसके कारण होता है ये? यूरोक्रोम के कारण, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो के अंदर हमने साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वन लाइनर प्रश्न थे ये डिस्कस किए। आपको कैसे लगे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो के अंदर कुछ कमी रही है तो दोस्तों ये भी बताइएगा ताकि हम नेक्स्ट वीडियो में जरूर सुधार करें। तब तक दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।